हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग आप सबका स्वागत है फिर से नी व्लॉक वीडियो में मेरा नाम मुहम्मद अब्रार सिद्धिकी और आज जो है ना मैं आपको हॉंटेट पलस में घुमाने बाला हूं गाईज जी हॉंटेट पलस में जमाली कमाली मस्जित और राजू की बावली यह हॉंटेट पलस माना जाता है और यहां जो है ना सलमान खान की सुल्तान मुवी जो है ना उसकी शूट हुई है उसका भी जो है ना मैं आप लोगों को लोकेशन दिखाने वाला हूं चलिए हम व्लोग क का रास्ता गोज बहुत सिंपल सा रास्ता है और यह मेहरोली कॉंप्लेक्स हम इसके अंदर चलेंगे और यह जो जंगन वाला रास्ता है यह जमाली कमाली की तरफ जाता है फिस पैनली जहां न हम अंदर एंटर कर चुके हैं और यह जो जगह है पार्क है चारो तरफ जंगली जंगल है और यहाँ पर कैमरा अलाउट नहीं है अगर आप व्लॉकर होतो हो मोबाइल से ही आपको शूट करना पड़ेगा ठीक है गाइस और यहाँ पर है जमाली कमाली मस्जीद राजू की तो यह वीडियो जो है ना वह बहुत ही जबरदस्त होने वाला है यहां पर आओ तो अकेले मत आना क्योंकि काफी जंगली जंगले मैं तो अकेला आगया हूं अपने साथियों के साथ ही आना ठीक है गाइस तो अब जो है हम चलते हैं और अंदर की तरफ पर जो आप बोट इसके अंदर हमें चंगला है बस देखते हैं और कितना दूर चंगला होगा तो गाइस यह जो है न जमाली कमाली मस्जिद इसका में दरवाजा है इसके अंदर जो है उसका इतिहास भी में आप लोगों को बताने वाला हूँ और एक चीज में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ यह जगह देखो आप इसको देख करके कुछ याद आया आपको याद करो नहीं याद आया मैं आप लोगों को बताता हूँ यहाँ पर सलमान खान सुल्टान मुवी में कपड़ा धो रहे हैं इस होज में अब याद आया और एक जगह ये है इसको देख करके आप याद करो कुछ याद आया नहीं याद आया तो मैं बताता हूँ यहाँ पर सल्मान खान बैठे हुए सुल्तान मुवी में और यहाँ पर मिट्टी का बहुत बारा कुष्टी का यह लगाया गया था यहाँ पर कुष्टी खेलते हैं सल्मान खान यह देखा होगा अपने सुल्तान मुवी में देखना तो गैस ये जगह जो है न वो बहुती सन्नाटा है बहुती सुकून है यहाँ पर सुल्तान मुवी का बहुत बड़ा सीन जो है न वो शूट हुआ था और यहाँ पर जब मैं आया हूँ तो आपको दूर दूर तक जो है न आदमी देखने को नहीं मिलेगा बिलकुल भी ठीक ह और एक जगह जो है न मैं और आपको दिखाने वाला हूँ जहाँ पर सल्मान खान आराम करते थे अब जो है मैं आपको वो सिंग दिखाने वाला हूँ यह जगह देख रहे हूँ आप कुछ यादा है इसको देख करके यहाँ पर सल्मान खान बैठ करके खाना खा रहा है सुल्तान मूवी का मस्जित का जो है वो नजारा मैं आप लोगों को दिखाता हूँ यह मेंबर है आप देख रहोंगा यहाँ पर पुरान की आयत लिखे हुई यह पूरे में लेकर रहा है यह मेंबर सुल्तान मूवी में सलमान खान जो है ना इसी पेर के नीचे बैट करके पहलवानी कर रहे थे ठीक है और आज जो है ना मैं यहीं बैट करके आप लोगों को जमाली कमाली मस्जित का इतिहास बताने वाला हूँ गैस मौलाना जमाली जो है अल्ला के वलियों में से थे ऐसा लोग कहते है ठीक है और लोदी वन्ष के दोर में लोदी वन्ष के दोर में जो है ना तीन सुल्तान थे तीनों सुल्तानों के दोर में जो है ना मौलाना जमाली जो है वो उनके दरबारी रह चुके है लोदी वन बनवाया था और यही इसी मस्जचीड में मौलाना जमाली और कमाली दोनों अबादत किया करते थे 2528 इस factor में इस मस्जचीड का निर्मान हुआ था और 1536 में मौलाना जमाली का जैंछ तू है और इंतकाल नहीं है ठीक है गैस तो चलिए हम आप लोगों को दिखाते हैं तो गैस यह वो मस्जीद है जिसमें जो है मौला ना जमाली कमाली दोनों जह इबादत किया करते थे ठीक है यह जो सामने आप देख रहे हो ना इसके अंदर जाना एलावड नहीं है और आपको यूटूब पर वीडियो नहीं मिलेगा अंदर का ठीक है लेकिन मैं जो है आप लोगों को पूरा अंदर का है न शेयर कराऊंगा इसके अंदर जो है वो जमाली कमाली का है न मकबरा है वो भी मैं आप लोगों को अंदर से दि यह जो है जमाली कमाली का कबर है तो इसके अंदर भी जो है ना कुछ कबर है यह देख रहे हो आप और यहां पर जो है ना वीडियो बनाना एलाउड नहीं है बहुत मुश्किल से जो है गाट से कहे के खुलवाया है हमने तो अब बाहर की तरफ चलो इनोंने जो है ना इनो ने जो है गेट खुलुआ है मैडम ने मैंने आप लोगों को जमाली कमाली मज़िद का पूरा नजारा करा दिया है और अब जो है राजू की बावली जो है मैं उसका नजारा करा करके व्लॉग जो है वही खतम कर दूँगा ठीके गैस तो चलते हम राजू की बावली की तरफ करके फाइनली जो है ना जमाली तरफ दो चलते हम आप लोगों को शेयर कराते हैं मिस्तरी की बावली का तो गैज यह वाला जो रास्ता है हमें इधार ना जा करके हमें बिल्कुल सीधा चलना है और यहां पर देखेंगे आप तारो तरफ जो है न वो जंगली जंगल है यह देख रहे हो आप इसलिए जो है न यह जगह जो है हॉंटेट पलस माना जाता है शाम के टाइम पर यहां लोगों का आना जो है वह मना है तो गाइस फाइनली जो है काफी दूर पैदल चलने के बाद जो है हमें दिखा राजू की बावली मिस्तिरी की बावली यह चीज़ देख रहे हो आप और यह जो देख रहा हूँ इसके इस तरफ जो है लो द्रफ का मकबरा है ठीक है इसको सब्सक्राइब का बंद कर दिया गया है यह देOkay आप इसके अंदर हम नहीं जा सकते हैं तो इसके लो जे को हैँना हम चल टें ऑर चुकी बावली तो गैज ये है राजू की बावली यानि मिस्तरी की बावली ठीक है और ये जो जगह है इसे काफी हॉंटेट माना जाता है लेकिन मेरे हिसाब से तो लगता नहीं कि ये हॉंटेट होगा ओके गाइस ये मैं आप पे छोड़ता हूँ और मैं आप लोगों को नजदीक चल के दिखाता हूँ काफी गहरा हुआ करता था ये देख रहे हुआ जिस जगह पर आदमी अगर ना रहना तो वह हॉंटेटी बन जाता है लेकिन यहां पर मैं आप लोगों को बता दू उस जमाने में महरोली में जो है ना पानी की बहुत कमी हुआ करता था क्यूंकि यहां पर आपने देखा हुआ कि चारों तरफ जंगली जंगल है तो इसलि से हॉंटेट प्लेस भी बोलते हैं अगर आप यहां आओ तो अकेले मत आना अपने साथियों के साथ आना गाईज आप यह देख रहोंगे कि चारों तरफ जो है ना आपको जंगली जंगल मिलेगा ओके गाईज और यह बहुत दूर में फैला हुआ है और भी बहुत सारी च जाने के हमें इजादत मिलेगी आई होप कि यह वीडियो जो है आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा और आप मेरे इस चैनल पर पहली बार है तो पिलीज इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बैल आइकन को जरूर दबाईए ताके आने वाली वीडियो की नोटिफ जान रखिये अल्ला हाफिज